Hello friends, welcome to my YouTube channel maths with Vivek में आप सबों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों कि ये कोर्स हमारा चल रहा है Advanced Maths का, जिसमें कि आज हमारा दूसरा दिन होगा। दोस्तों इसमें हम पहला जो चैप्टर है वो Mensuration का एरिया स्टार्ट किए हैं। आ, मैंने एक पहला वीडियो अपलोड कर दिया ट्रायंगल का, नहीं देखें तो उसको देख लीजिए। और <clears throat> आज जो हमारा होगा वो होगा समकोण त्रिभुज और होगा sambahu tribhuj, ठीक है। Right angle triangle होगा, दूसरा क्या होगा आपको equilateral triangle होगा। और पूछे हुए क्वेश्चन को भी इसमें हम कवर करने जा रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है जैसे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन उसको भी क्लिक कर लीजिए। मैं आपको बता दूं कि यदि आज या कल तक मैं आपको पीडीएफ आपको मिल जाएगी इस चैप्टर का, Mensuration का पूरा कंप्लीट, लगभग दो से ढाई सौ क्वेश्चन आपका मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, बनाते जाएंगे, डेली आपको होमवर्क देते जाएंगे, आप बनाते जाइएगा, फिर लास्ट में उसका हम डिस्कशन कर लेंगे जो क्वेश्चन आपसे नहीं बनेगा, ठीक है। पीडीएफ कहाँ पे मिलेगा, ये मिलेगा आपको हमारे Telegram का चैनल लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आपको डाउनलोड करना होगा। आप Telegram चैनल हमारा ज्वाइन कर लीजिए, Maths with Vivek के नाम से है, लिंक भी मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप ठीक है ज्वाइन हो जाइए। और स्टार्ट करते हैं। अब देखिए right angle triangle, right angle triangle क्या होता है, जिसका एक कोण नब्बे डिग्री हो दोस्तों। किसका कोण, एक कोण जिसका नब्बे डिग्री होगा दोस्तों, वो आपको क्या होगा, Right angle triangle होगा। इसको हम आधार कहते हैं, जिसको हम बेस कहते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, बेस कहते हैं दोस्तों। ये बेस हो गया, ये हमारा क्या हो गया, लंब हो गया, इसको हम परपेंडिकुलर कहते हैं। ये आपको क्या हो गया, कर्ण हो गया, इसको हाइपोटेनस कहा जाता है, ठीक है। ये आपको कर्ण हो गया, इसको हम एच से सूचित करते हैं, इसको बी से सूचित करते हैं दोस्तों, इसको हम बी से सूचित करते हैं, ठीक है। अब देखिए इसका जो <clears throat> एक कोण क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा। इसी में हम क्या पढ़ेंगे, पाइथागोरस प्रमेय पढ़ेंगे। इस चैप्टर देखिए पाइथागोरस प्रमेय है जो दोस्तों, पाइथागोरस प्रमेय जो आपको पता ही होगा, पाइथागोरस प्रमेय जो आपका दिया हुआ है, ठीक है, थ्योरम, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम आपको इसी में आएगा। तो सबसे पहले क्या है कि इसका हम क्या करते हैं, कुछ डाटा देख लेते हैं। Right angle triangle का जो परिमाप होता है दोस्तों, वो परिमाप कितना होता है, इसका जो परिमाप होगा दोस्तों वो कितना हो जाएगा, राइट एंगल का परिमाप हो जाएगा दोस्तों। देखिए परिमाप कितना होता है, इसका जो परिमाप होगा तो ये जो बाउंड्री है दोस्तों इसी का ना योग होगा, इसी का लंबाई जो होगा आपका क्या होगा, आपका परिमाप होगा। कितना हो जाएगा आप दोस्तों, इसका P plus B plus H इसका परिमाप हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका जो एरिया होता है दोस्तों, ये किसका एरिया कितना होता है, इसका एरिया होता है एक बट्टे दो, ठीक है, आधार इंटू क्या होता है आपको, ऊंचाई होता है, ठीक है, जिसको हम शीर्ष लंब कहते हैं या लंबाई कहते हैं। एक बट्टे दो इंटू बेस हो गया, बेस इंटू क्या हो गया, हाइट हो गया दोस्तों। हाइट शॉर्ट में कर सकते हैं एक बट्टे बी इंटू आपका जो होगा पी इंटू बी हो जाएगा, पी इंटू क्या हो गया, बी हो गया आपका, ये पी इंटू बी हो जाएगा, ठीक है। ये आधार हो गया, ये इसका लंब हो गया, एक बट्टे दो और आधार और शीर्ष लंब को गुना करेंगे वही इसका एरिया आएगा। ये इतना तो बात था।
अब देखिए इसमें क्या एक ट्रिपलेट नंबर आता है दोस्तों, वो ट्रिपलेट नंबर हम किससे यूज करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय। ये पाइथागोरस प्रमेय है क्या, तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है दोस्तों, आपका जो एच स्क्वायर होता है ना वो P square plus B square के बराबर होता है दोस्तों, P square plus B square के बराबर होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट था, ये ये आपको याद रखना है, ठीक है। आप कम से कम दोस्तों आप नोट्स बनाते चलिएगा, ठीक है, नोट्स बना के रखिएगा, आपको आगे आने में जो भविष्य फ्यूचर में आपको बहुत ही काम करेगा, ठीक है। आप देखिए यदि हमको पी स्क्वायर निकालना है दोस्तों, तो पी स्क्वायर निकालेंगे दोस्तों क्या हो जाएगा, H square minus B square हो जाएगा। ये हो गया आपको पी स्क्वायर बराबर कितना हो गया, एच स्क्वायर माइनस स्क्वायर। इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, H plus B into H minus क्या हो जाएगा आपको, बी हो जाएगा। इसको भी याद रखिएगा दोस्तों, ये भी काम करेगा आपको। अब हमको बी स्क्वायर निकालना है दोस्तों, तो बी स्क्वायर निकालेंगे कितना हो गया, एच स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा आपको, पी स्क्वायर हो जाएगा। ये देखिए A square minus B square है ना, तो A plus B into A minus B हो जाएगा, H plus B into H minus क्या हो जाएगा आपको, पी हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या हो गया आपको पाइथागोरस प्रमेय का फॉर्मूला हो गया, यही आता है। अब इसमें एक ट्रिपलेट नंबर है दोस्तों, उसको याद करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसका यूज करेंगे, कहाँ कहाँ यूज करेंगे, ठीक है। ट्रिपलेट नंबर देखिए क्या होता है दोस्तों, ट्रिपलेट, चलिए दोस्तों इसमें हम देखते हैं ट्रिपलेट नंबर क्या होता है। ट्रिपलेट नंबर, ठीक है, इसमें ट्रिपलेट नंबर आता है दोस्तों, इसको हम यूज कैसे करेंगे। ट्रिपलेट नंबर की आपके देखिए क्या है कि पी है, बी है, एच हो गया दोस्तों, ये तीन है, ये चार होगा, ये कितना होगा, पाँच होगा, ये हो गया पाँच हो गया, ये बारह हो गया, ये तेरह हो गया, ये सात हो गया, चौबीस हो गया, पच्चीस हो गया, आठ हो गया, पंद्रह हो गया, सत्रह हो गया, बीस हो गया, इक्कीस हो गया, उनतीस हो गया, ठीक है। बीस इक्कीस क्या हो गया आपका, उनतीस हो गया, कितना, बीस इक्कीस उनतीस हो गया। अब देखिए ट्रिपलेट नंबर के कौन सा हो गया दोस्तों आपको, तीन चार पाँच पाँच बारह तेरह सात चौबीस पच्चीस आठ पंद्रह सत्रह बीस इक्कीस उनतीस। अब ये देखिए इसको हम यूज कैसे करेंगे दोस्तों। अब देखिए क्या होता है कि या तो यदि आपका कर्ण पाँच दे दिया तो पी या बी आपको तीन और चार हो जाएगा दोस्तों, एकदम कंफर्म है। मान के चले कि एक त्रिभुज है, ये आपको समकोण त्रिभुज है दोस्तों, यदि ये दोस्तों आपका कर्ण पाँच दे दिया तो ये जान लीजिए कि या तो ये तीन होगा या तो ये चार होगा, ठीक है, या तो ये चार हो जाएगा या तो ये तीन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। ये ट्रिपलेट नंबर का यूज है। मान के चले कि एक और त्रिभुज लेते हैं, मान के चले आपको दे दिया कि ये तेरह दिया दोस्तों, आपका कर्ण तेरह दे दिया, ये कर्ण जो तेरह आएगा किस रिलेशन में आ रहा है दोस्तों, पाँच और बारह में आ रहा है, पाँच और बारह में आ रहा है, ये कितना हो गया, पाँच और बारह हो गया दोस्तों, ठीक है। और ले लेते हैं, मान के चलिए एक त्रिभुज और है, समकोण त्रिभुज है, जिसका आपका ये क्या दिया है कि विकर्ण आपको सत्रह दे दिया है, तो सत्रह किसमें आता है दोस्तों, आठ पंद्रह सत्रह में आता है, तो आठ पंद्रह ये ऑटोमेटिक ले लेगा दोस्तों, आपको कोई बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए ये होता कैसे है कि जैसे कि तीन है, चार है, पाँच है, पाँच का स्कोर कितना हो गया, पच्चीस हो गया, चार का स्कोर कितना हो गया, सोलह हो गया, तीन का स्कोर कितना हो गया, नौ हो गया, तो ये दोनों का योग आपको इसके बराबर होता है, ठीक है। आपको पता है कि ये हो गया कर्ण का स्क्वायर, ये हो गया लंब या आधार का स्क्वायर या लंब या आधार का स्क्वायर, दोनों को जोड़ देंगे आपको पच्चीस आ रहा है। ये ट्रिपलेट नंबर यदि आप याद रखते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए इसमें आपको इतना याद रखना है कि परिमाप कितना हो गया, एरिया कितना हो गया। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब हम एक क्वेश्चन एक मान के चलिए देते हैं आपको, कहता है कि एक समकोण त्रिभुज का जो आपको कर्ण है दोस्तों, एक कर्ण आपका दिया तेरह सेंटीमीटर, सिर्फ कर्ण दिया दोस्तों तेरह सेंटीमीटर, तो इसका एरिया कितना होगा दोस्तों। तो आपको ट्रिपलेट नंबर पता है कि कितना होता है, पाँच बारह तेरह का है। तो ये देखिए समकोण त्रिभुज का आपका जब ये हम खींचेंगे इसे, ये समकोण त्रिभुज जब ये तेरह होगा तो ये तो ये पाँच होगा या तो बारह होगा, तो इसका एरिया कितना होता है दोस्तों, एक बट्टे दो आधार गुना शीर्ष लंब, बेस कितना है इसका बारह ले लेंगे और शीर्ष लंब कितना हो जाएगा दोस्तों पाँच हो जाएगा। ये कितना हो गया दो छः का बारह, छः पंजे कितना हो गया तीस सेंटीमीटर स्क्वायर मेरा क्या हो गया क्षेत्रफल हो गया इसका। अब चलिए <clears throat> एक और देखते हैं समकोण त्रिभुज का, फिर हम इसके क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। तो ये देखिए एक समकोण त्रिभुज है, यदि इस पे ये हम इस पे लंब डालते हैं दोस्तों, इस पे यदि हम लंब डालते हैं, ये भुजा दिया होगा, ये मान के चलिए कुछ दिया होगा, ये भी दिया होगा, तो इसका भी एरिया दोस्तों होगा ना, ये कितना हो जाएगा ए बी सी और डी लेते हैं। इसका जब एरिया निकालना होगा दोस्तों ये हो जाएगा एक बट्टे दो, ये आपका आधार ले लेंगे दोस्तों, ठीक है। ये कितना हो जाएगा आपको ए सी और इंटू क्या हो जाएगा आपको बी डी हो जाएगा। ये भी इसका एरिया आप निकाल सकते हैं, आप ये भी एरिया आपका निकल जाएगा, ठीक है। ऐसे होगा दोस्तों, ठीक है, ऐसे ये फिगर देख लीजिए, ठीक है। इस, इस त्रिभुज का भी क्षेत्रफल दोस्तों किससे निकलेगा, इसका भी क्षेत्रफल होता है एक बट्टे दो, ये हो गया, बी हो गया, ये कितना हो गया आपको सी हो गया, ये कितना हो गया बी सी इंटू क्या होता है ये हाइट होता है, ये हाइट होता है, ठीक है। इसको याद रखिएगा दोस्तों, आगे हमको इसका यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन क्या है कि एक समकोण त्रिभुज के आधार की लंबाई पाँच मीटर था, उसका कर्ण तेरह मीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। देख लीजिए कितना बार एग्जाम में पूछा, दो हज़ार तीन, दो हज़ार तीन, दो हज़ार छः, दो हज़ार चार में पूछा दोस्तों, ठीक है। तो अब देखिए कि एक समकोण त्रिभुज है, इसका विकर्ण आपका एक दिया हुआ कितना तेरह दिया हुआ है, तो एक भुजा की आधार कितना दिया है पाँच दिया है, तो आपको पता है कि पाँच है तेरह दिया हुआ, कौन बच गया दोस्तों आपको बारह बच गया, अभी तुरंत बताए थे पाँच बारह तेरह का रिलेशन है दोस्तों, याद रखिएगा ट्रिपल नंबर बहुत जल्दी बन जाएगा दोस्तों। ये कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा, ठीक है। अब एरिया बराबर क्या होता है दोस्तों एक बट्टे दो क्या होता है बेस इंटू हाइट होता है, बेस इंटू क्या हो जाएगा आपको हाइट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। बेस इंटू हाइट हो गया, एक बट्टे दो हो गया, बेस कितना है दोस्तों पाँच है, हाइट कितना हो गया बारह हो गया, इसको काट दीजिए तो छः का बारह, छः पंचे तीस, तीस मीटर स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन आपका कितना हो जाएगा आपको सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए इसका कहता है कि एक समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है बीस वर्ग सेंटीमीटर है, समकोण त्रिभुज बनाने वाले एक भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर है, कर्ण के सम्मुख शीर्ष से कर्ण पर डाले गए लंब की लंबाई कितनी होगी। अब देखिए क्या किया गया कि एक समकोण त्रिभुज है, एक समकोण त्रिभुज है दोस्तों, ये आपका एक समकोण त्रिभुज है और इसका एरिया कितना दिया हुआ है दोस्तों, इसका एरिया दिया हुआ आपको 20 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ, ठीक है। एरिया 20 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है। समकोण बनाने में एक भुजा की लंबाई चार है, ये भुजा की लंबाई कितना है, चार है। कर्ण के सम्मुख शीर्ष से देखिए कर्ण का ये हो गया सम्मुख शीर्ष पर ये एक लंब डाला गया है, ठीक है। सम्मुख डाले के लंब की लंबाई कितना होगा इसको हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है, एक्स मान लेते हैं। अब देखिए ए हो गया, ये बी हो गया और ये क्या हो गया आपको सी हो गया, ठीक है। हमको ये चाहिए। अब देखिए क्या है कि ये दोनों जो होगा दोस्तों, इसका जो क्षेत्रफल होगा दोस्तों ये चार हो गया दोस्तों। एरिया कितना दिया है आपको, बीस दिया है। तो सबसे पहले हम एरिया निकाले तो एरिया ये भी हाइट होता है, ये आपका जो होगा हाइट जो एरिया होगा इसका एरिया कितना होगा, एक बट्टे दो इंटू चार इंटू क्या हो गया ए बी हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों आपको बीस हो जाएगा। अब देखिए कितना हो गया, ये कितना हो गया चार पंचे बीस हो गया। ए बी का मान कितना हो गया आपको दोस्तों, आपको दस हो गया। तो ये कि दोस्तों कितना आ गया आपको दस आ गया, ये कितना आ गया आपको दस आ गया। तो ये पूछा कि ये कितना होगा, है ना, ये कितना होगा। इसके लिए अभी तुरंत बताते इसका भी एरिया और इसका भी एरिया क्या हो गया आपको बराबर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। अब देखिए ये कितना होगा, एक बट्टे दो इंटू ए सी इंटू क्या हो जाएगा आपको हाइट, इसका जो ये लंबाई है कितना आपको एक्स है, ये हो गया। अब बराबर आपका क्या हो गया एरिया, इसका एरिया पहले से कि बहन कितना आपको बीस दिया हुआ है, ठीक है, बीस दिया हुआ है। हमको ए सी निकालना होगा ना, तो ये जब दस है ये चार है तो ये निकालना होगा। तो ये कितना होगा दोस्तों आपको, ये दोस्तों कितना हो जाएगा आपको ए सी बराबर कितना हो जाएगा, ए सी निकाल लेते हैं। ए सी बराबर कितना होगा, चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर प्लस कितना हो गया दस का स्क्वायर, रूट अंडर हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो गया दोस्तों, चार चौको सोलह हो गया, दस संख्या कितना हो गया आपको सौ हो गया, कितना हो गया दोस्तों आपको एक सौ कितना हो गया सोलह हो गया, कितना हो गया एक सौ सोलह हो गया। इसका अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए, एक सौ सोलह का कितना आएगा, दो पंचे दस, दो अट्ठे सोलह हो गया, दो नौ चार दो नौ अठारह हो गया। ये कितना हो गया दो गुना दो गुना कितना हो गया उनतीस हो गया। फाइनली कितना हो गया दोस्तों टू रूट उनतीस हो गया, ठीक है, टू रूट उनतीस हो गया। अब देखिए ए सी का मान कितना निकला आपको टू रूट उनतीस निकला है, टू रूट उनतीस निकला है। एक्स का वैल्यू निकालना बराबर कितना हो गया बीस हो गया, ये दो दो कट गया, एक्स का वैल्यू कितना हो गया बीस बटे रूट उनतीस हो गया। क्या ऐसा है ऑप्शन में बीस बटे रूट उनतीस, ऑप्शन ए हो जाएगा। इसका आंसर कितना हो जाएगा आपको एक्स बराबर कितना होगा बीस बटे रूट उनतीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कहता है कि एक समकोण त्रिभुज का कर्ण 25 सेंटीमीटर है, शेष दो भुजाएँ ऐसी है कि एक दूसरी से 5 मीटर लंबी है। अब चलिए यहाँ देखिए क्या बोला गया कि एक आपका विकर्ण दिया हुआ दोस्तों, ये विकर्ण कितना है 5 सेंटीमीटर है, यदि एक्स ये एक्स होगा तो ये कितना होगा दोस्तों एक्स प्लस पाँच होगा, मतलब दूसरी से पाँच मीटर लंबी है, तो ये एक्स होगा तो ये कितना होगा एक्स प्लस फाइव होगा। इसका मतलब हो गया कि पच्चीस का स्क्वायर कितना हो गया दोस्तों आपको छः सौ पच्चीस हो गया। अब क्या हो गया इसका स्क्वायर अब प्लस एक्स प्लस फाइव का दोनों का स्क्वायर आपको जोड़ के आपको ये ये होना चाहिए, तभी एक्स का वैल्यू जो है वही होगा। तो एक्स का वैल्यू हम पुट कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, मान के चलिए हमारा कि ये दस और पाँच दोनों का गैप तो पाँच है, यहाँ भी कहाँ पाँच का गैप है, यहाँ भी पाँच का गैप है, यहाँ भी पाँच का गैप है। लेकिन आपको क्या करना है कि ये दोनों का ऑप्शन से देख लेते हैं। दस का स्क्वायर, तो दस का स्क्वायर कितना हो गया, एक सौ हो गया, पाँच का स्क्वायर कितना हो गया, दो, पंद्रह का स्क्वायर कितना हो गया, दो सौ पच्चीस हो गया। इसको जोड़ेंगे दो दो तीन सौ पच्चीस, ये नहीं होगा। इसको देख लेते हैं, पंद्रह का स्क्वायर कितना होगा दोस्तों आपको दो सौ पच्चीस हो गया, और बीस का स्क्वायर कितना हो देखिए हो जाएगा दोस्तों आपको चार सौ हो जाएगा, पाँच दो छः, छः सौ पच्चीस हो गया, ये छः सौ पच्चीस हो गया। दोनों को जोड़ने जो ये आपका जो वर्ग वर्ग करके दोनों भुजाओं को जोड़ते हैं तो क्या छः सौ पच्चीस आ रहा है, ये आ रहा है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपका बी हो जाएगा आंसर, ठीक है, पंद्रह और बीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि किसी समकोण त्रिभुज का एक न्यून कोण दूसरे का दुगुना है, यदि इसके कर्ण की लंबाई दस सेंटीमीटर हो तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है, किसी समकोण त्रिभुज का एक न्यून कोण दूसरे का दुगुना है, यदि इसके कर्ण की लंबाई दस सेंटीमीटर हो तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा। तो चलिए देखिए क्या है क्वेश्चन की एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है, इसके कर्ण की लंबाई कितना आपको दस सेंटीमीटर है। तो अब हमको ये भुजा और ये जब तक भुजा पता नहीं चलेगा तब तक हमको क्या क्या पता नहीं चलेगा, इसका क्षेत्रफल हम निकाल सकते हैं। लेकिन बोला कि एक कोण दूसरे का दुगुना है तो ये तो नब्बे डिग्री होगा दोस्तों, त्रिभुज के तीनों कोणों का ये एक सौ अस्सी होता है, जब ये तीस होगा दोस्तों ये कितना होगा आपको साठ होगा, ठीक है, ये साठ तीस नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी हो गया। अब देखिए हमको क्या है कि कर्ण पता है, ठीक है, कर्ण पता है तो ये पता कर लेते हैं या ये पता कर लेते हैं, यहाँ से हमको क्या पता चल जाएगा दोस्तों, एक भुजा पता चलेगा, दोनों एटोमिक ये भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो हम क्या लेते हैं, साइन ले लेते हैं, साइन तीस डिग्री ले लेते हैं दोस्तों, साइन तीस डिग्री, साइन का मान कितना होता है दोस्तों, साइन थीटा बराबर कितना होता है आपको पी बटे एच होता है, ठीक है। और देखिए थीटा यदि हम तीस डिग्री लेते हैं इसके सामने वाला आपका क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, ठीक है। लंब की लंबाई हम यहाँ पे नहीं पता कितना है, ये ये मान लेते हैं एक्स मान लेते हैं, ये कितना हो गया एक्स बटे कितना हो जाएगा आपको, कर्ण कितना हो गया दस हो गया, तीस डिग्री है ना, तो साइन तीस डिग्री का मान कितना होता है एक बटे दो होता है, एक्स बराबर बटे कितना हो गया टेन हो गया, ये दो पंचा दस हो गया, एक्स का मान कितना हो गया आपको पाँच हो गया, ठीक है। अब ये दोस्तों ये यहाँ की लंबाई कितना हो गया पाँच हो गया। अब ये निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, ये निकालने के लिए जो आधार है दोस्तों, ये आधार निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, ये आधार निकालने के लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, कर्ण का स्क्वायर माइनस किसका होगा पाँच का स्क्वायर, रूट अंडर हो जाएगा, दस दसन के सौ हो गया, पचो पच्चीस हो गया, रूट अंडर दस सौ में से पच्चीस घटा देंगे कितना हो गया पचहत्तर हो गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, ये कितना हो जाएगा आपको, इसको हम लिख सकते हैं पच्चीस गुना तीन, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस का मान कितना निकलेगा पाँच रूट थ्री हो जाएगा, पाँच रूट थ्री हो गया। अब नीचे का आधार का आधार कितना आ गया दोस्तों पाँच रूट थ्री हो गया। अब हमको इसका एरिया निकालेंगे दोस्तों, एरिया कितना निकल जाएगा आपका, एरिया कितना होता है एक बट्टे दो, आधार कितना निकला दोस्तों पाँच रूट थ्री निकला है, इंटू हाइट कितना हो दोस्तों आपको पाँच हो गया, ये कितना हो जाएगा पचो पच्चीस, पच्चीस पचो पच्चीस रूट थ्री बाई कितना हो गया टू हो गया। ऐसा आंसर आपको कहाँ पे ऑप्शन नंबर में एक है, पच्चीस root three by two centimetre square इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, उसके परिवृत्त की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है और विपरीत शिरोबिंदु से कर्ण की ओर खींचे गए शीर्ष लंब की लंबाई दो सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। चलिए देखिए क्या है कि एक आपका परिवृत्त मतलब ये हो गया आपको, ठीक है। अब इसमें समकोण त्रिभुज जो होता है दोस्तों, समकोण त्रिभुज जो होता है, इसमें जो समकोण त्रिभुज होगा वो आपका जो इसका जो कर्ण होगा वो बीच पॉइंट होगा, सेंटर पे होगा दोस्तों, यही इसका सेंटर होगा दोस्तों। सर्किल का जो सेंटर होगा यही आपका कर्ण के मिडिल पॉइंट पे होगा दोस्तों, इसको याद रखिएगा, मिडिल पॉइंट पे होता है। ये ज्योमेट्री में हम पढ़ाएंगे दोस्तों, ठीक है। ज्योमेट्री का ये ज्योमेट्री का भी थोड़ा सा यूज हुआ है, तो ज्योमेट्री में हम क्लियर करेंगे पूरा, बाहर वृत्त अंदर वृत्त, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे आपका ये कर्ण हो गया, इसमें क्या बोला है कि उसके परिवृत्त की त्रिज्या, तो परिवृत्त की त्रिज्या होगा दोस्तों, तो ये त्रिज्या हो गया, ये भी त्रिज्या होगा, तो ये भी त्रिज्या होगा, तो ये त्रिज्या दोस्तों आपको ये लंबाई जो कितना दिया होगा, ये तीन दिया होगा, ये भी कितना हो जाएगा आपको तीन हो जाएगा। उसके बाद कहता है कि विपरीत शीर्ष बिंदु से कर्ण की ओर खींचे गए लंब की लंबाई, इसका जो लंबाई है ये जो आप खींचा ये शीर्ष पर, ये कर्ण से इसे जो खींचा इसका लंबाई कितना आपको दो दिया हुआ है। तो पूछा है कि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा, एक बट्टे दो ए सी इंटू क्या होगा, ये हो जाएगा आपको, यहाँ पे बी डी मान लेते हैं, बी डी या ओ मान लेते हैं, बी ओ, बी ओ हो जाएगा इसका क्षेत्रफल। ये कितना होगा एक बट्टे दो, ए सी का मान कितना होगा दोस्तों आपको, ये तीन है, इतना ठो तीन है, तो ये भी कितना हो जाएगा आपको तीन हो जाएगा, तीन तीन कितना हो गया छः हो गया, गुना कितना के दो हो गया, दो दो काट दीजिए दोस्तों, छः आपका आंसर हो जाएगा, छः सेंटीमीटर इसका, इसका क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। ये था आपका समकोण त्रिभुज। अब हम बढ़ते हैं sambahu tribhuj की तरफ, ठीक है। चलिए देखिए अब sambahu tribhuj देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसी भी एग्जाम में sambahu tribhuj से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाता है, क्योंकि हाल फिलहाल हम आपको आरआरबी एनटीपीसी का जो एग्जाम हुआ है डेली एक क्वेश्चन sambahu tribhuj से पूछ रहा है। तो sambahu tribhuj के बारे में जान लेते हैं, फिर हम क्या बढ़ेंगे इसके क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। जितने भी sambahu tribhuj में क्वेश्चन बनते हैं सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं sambahu tribhuj. sambahu tribhuj ऐसा टॉपिक है जो कि आपके आने वाले एग्जाम में हर एग्जाम में कम से कम एक क्वेश्चन पूछा जाता है, और आरआरबी एनटीपीसी का जो एग्जाम हुआ है दोस्तों प्रत्येक दिन कम से कम एक क्वेश्चन पूछा है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि sambahu tribhuj के बारे में जान लेते हैं, फिर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए हम sambahu tribhuj देखते हैं क्या है sambahu tribhuj, ठीक है। इसको हम कहते हैं equilateral triangle, ठीक है। क्या है आपको दोस्तों equilateral triangle कहा जाता है इसको, equilateral triangle हो गया ये। अब देखिए sambahu tribhuj की प्रत्येक भुजा क्या होगा दोस्तों आपका बराबर होगा, प्रत्येक भुजा क्या होगा बराबर होगा। यदि ए होगा तो ये भी ए होगा और ये भी कितना होगा ए होगा। जब प्रत्येक भुजा बराबर होगा तो प्रत्येक कोण भी कितना होगा इसका साठ डिग्री का होगा। कितना होगा आपको दोस्तों साठ डिग्री का होगा। प्रत्येक कोण भी कितना होगा साठ डिग्री का होगा। अब देखिए ये त्रिभुज ए बी सी मान लेते हैं, ये एक त्रिभुज ए बी सी sambahu tribhuj है। अब इसका परिमाप यदि पूछता है दोस्तों, परिमाप, परिमाप कितना हो जाएगा इसका, तो परिमाप कितना होगा, A plus A plus A बराबर कितना हो गया आपको, थ्री ए हो जाएगा, ठीक है। और इसका एरिया देखिए दोस्तों कितना होता है, तो एरिया इंपॉर्टेंट है, एरिया हो जाएगा root three by four into क्या होता है आपको, ए स्क्वायर होता है, ठीक है। तो ए यहाँ पे हम मान लेते हैं इसकी भुजा, ठीक है, समबाहु त्रिभुज की आप भुजा मान लीजिए, इसको क्या मान लीजिए, भुजा मान लीजिए, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट है इसका, ये दो हो गया, एक परिमाप हो गया, दूसरा क्या हो गया आपको, एरिया हो गया। अब एक त्रिभुज और बनाते हैं यहाँ पे, लंब की लंबाई इसका जो होता है दोस्तों, माध्यिका की लंबाई जो भी होगा सारा इसमें इक्वल होगा। एक समबाहु त्रिभुज है ए बी और ये क्या हो गया आपको, सी हो गया। ये लंबाई यदि पूछता है ये, ये हाइट, ठीक है, ये हाइट यदि पूछता तब हम कैसे निकालेंगे दोस्तों, ठीक है। ए बी सी ये डी हो गया, ए डी पूछता है, ए डी की लंबाई कितना होगा, तो प्रत्येक भुजा कितना होता है, ए होता है दोस्तों। ये भी भुजा की लंबाई कितना हो गया, ए हो गया। तो ये जो लंबाई होगा ये पूरा जब ए हुआ दोस्तों तो इतना तो ये कितना होगा, ए बट्टे टू होगा दोस्तों, कितना होगा, ए बट्टे टू होगा। अब देखिए ये कोण कितना आपको नब्बे डिग्री होगा, तो ये क्या आप समकोण त्रिभुज बना कि नहीं बना, ये समकोण त्रिभुज बन गया, इसको हम अलग कर लेते हैं, ठीक है। ये दोस्तों आपको क्या बन गया, समकोण त्रिभुज बन गया। ये ए हो गया, ये कितना एच मान ली है, ये कितना होगा दोस्तों, ए बट्टे टू हो गया। अब हमको ये ये चाहिए ना, तो ये क्या हो गया आपको, कर्ण हो गया, और ये क्या हो गया आपको, आधार हो गया, और क्या हो गया, हाइट हो गया। तो एच बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, root under A square minus आपका ए बट्टे टू का क्या होगा आपको, होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। आप देखिए कितना होगा दोस्तों, ए स्क्वायर हो गया माइनस कितना हो जाएगा आपको, ए स्क्वायर बट्टे कितना हो गया, चार हो गया। एलसीएम कितना आएगा दोस्तों आपको, चार आएगा। ये हो गया फोर ए स्क्वायर माइनस कितना हो गया, ए स्क्वायर बराबर कितना हो गया आपको, थ्री ए स्क्वायर बट्टे कितना हो गया, फोर हो गया, रूट अंडर हो गया। अब इसको हम रूट से बाहर करते हैं तो आपका चार का वर्गमूल कितना आएगा, दो आएगा, रूट थ्री अंदर ही रहेगा और ए स्क्वायर कितना होगा बाहर निकल जाएगा, कितना हो गया आपको। फाइनली इसको हम लिखेंगे root three by two into क्या हो गया, ए हो गया, ये आपका भुजा है। अब देखिए लंब की लंबाई जो होगा समबाहु त्रिभुज की, ठीक है, समबाहु त्रिभुज की लंब की लंबाई, ठीक है, लंब की लंबाई जो हो गया दोस्तों वो कितना हो गया, लंब की लंबाई कितना हो गया, root three by two into A हो गया। तो ये ये टॉपिक था, एक एक क्या आ गया, परिमाप आ गया, एरिया आ गया, और उसके बाद क्या आ गया आपको, एक लंब की लंबाई आ गया, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम इसके दूसरे टॉपिक की ओर। पहले हम टॉपिक क्लियर कर लेते हैं क्या क्या इसमें पूछता है, इसको नोट्स अब तैयार कर लीजिए इसका। अब अगला टॉपिक देखिए क्या है। अगला टॉपिक हमारा है कि समबाहु त्रिभुज के अंदर वृत्त और बाहर वृत्त यदि बनाया जाए तो उसके लिए हमको क्या करना है, ठीक है। अब देखिए एक समबाहु त्रिभुज है, पहले हम ले लेते हैं बाहर, ठीक है, ये आपका सर्किल है और सर्किल के अंदर एक आपका समबाहु त्रिभुज है, ठीक है, क्या आपको समबाहु त्रिभुज है, ठीक है। और जो सर्किल का आर होगा दोस्तों वो हम क्या करते हैं, आर मान लेते हैं, इसको बड़ा आर मान लेते हैं। अब एक समबाहु त्रिभुज है दोस्तों, इसके अंदर यदि वृत्त हो, इसके अंदर वृत्त हो, इसके अंदर यदि आपका वृत्त हो, चलिए बना नहीं है बढ़िया से, कोई दिक्कत नहीं है, इसके अंदर वृत्त हो, इसको छोटका आर मान लेते हैं, ठीक है, छोटका आर मान लिए। तो प्रत्येक भुजा की लंबाई कितना होता है sambahu tribhuj का, ए होता है, ठीक है, ये हो गया आपको ए हो गया, और प्रत्येक भुजा की लंबाई ए होता है sambahu tribhuj का। अब देखिए ये क्या हो गया, ये हो गया अंतर्वृत्त, ठीक है, ये हो गया आपको दोस्तों अंतर्वृत्त। अंतर्वृत्त कितना होगा इसका और बाह्य वृत्त कितना होगा, ये दोनों आपको याद रखना है, बाह्य वृत्त कितना होगा, ठीक है, ये बाह्य वृत्त कितना होगा। तो ये बताइए किसकी त्रिज्या ज़्यादा लंबा होगा, इसका लंबा इस त्रिभुज की, इस त्रिभुज क्या हो ज़्यादा होगा कि इस त्रिभुज का होगा त्रिज्या ज़्यादा, तो इसका होगा ज़्यादा, किसका होगा, इसका ज़्यादा होगा, इसका क्या होगा, कम होगा। तो मतलब आपका आर जो होगा दोस्तों, आर यहाँ पे क्या हो गया, मतलब ये आपका ऐसे होगा, मतलब बाह्य वृत्त की त्रिज्या आपको अंतर्वृत्त की त्रिज्या से बड़ा होगा, एक कंडीशन याद रखिएगा इसको, ठीक है। अब देखिए अंतर्वृत्त कितना होता है दोस्तों, ये होता है दोस्तों आपको अंतर्वृत्त की त्रिज्या जो होता है वो ए बटे कितना होगा आपको टू रूट थ्री हो गया, और ये बाह्य वृत्त की त्रिज्या कितना हो दोस्तों, ए बटे कितना हो गया, रूट थ्री हो गया। अब देखिए यहाँ पे दो से गुना का मतलब हो गया ये तो ऑटोमेटिक छोटा हो जाएगा, और यहाँ पे रूट थ्री है तो ऑटोमेटिक उससे बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब हो गया कि जो बाह्य वृत्त की त्रिज्या होगा दोस्तों वो अंतर्वृत्त की त्रिज्या से हमेशा बड़ा होगा, इसको भी याद रखना आपको, ठीक है, हमेशा बड़ा होगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, एक टॉपिक और है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। तीन टॉपिक हो गया, इसके बाद पहले पहले तो ये देख लिए हम, परिमाप देख लिए, एरिया देख लिए, ठीक है, उसके बाद लंब की लंबाई देख लिए, उसके बाद क्या देख लिए हम, बाह्य वृत्त की त्रिज्या और अंतर्वृत्त की त्रिज्या देख लिए sambahu tribhuj का। अब आते हैं एक अगला टॉपिक की तरफ, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। इतना ही sambahu tribhuj में पढ़ना है, इससे ज़्यादा कुछ आने वाला नहीं है आपके एग्जाम में। देखिए एक आपका sambahu tribhuj है, ठीक है, sambahu tribhuj के बोला क्या गया है कि एक मध्य बिंदु से अभ्यंतर बिंदु से भुजा पर डाले गए लंब, ये लंब हो गया, ये भी लंब हो गया दोस्तों, और ये भी लंब हो गया। तो ये लंब की लंबाई यदि दिया हो तो इसका भुजा की लंबाई कितना होगा, क्षेत्रफल क्षेत्रफल कितना होगा ये पूछेगा दोस्तों आपसे। ये हो गया बी, ये हो गया आपको सी हो गया। तो मानकर चलिए ये लंबाई आपका पी वन हो गया, ये पी टू हो गया, और ये कितना हो गया आपको पी थ्री हो गया। तब इसका हम एरिया कैसे निकालेंगे, भुजा कैसे निकालेंगे दोस्तों, तो उसके लिए हम चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक भुजा की लंबाई कितना होता है, ये होता है। अब थोड़ा सा हम क्या करते हैं, एक थोड़ा सा हम फिगर ड्रॉ कर लेते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ये हम थोड़ा सा फिगर ड्रॉ कर लेंगे। देखिए एक त्रिभुज ये बना, उसके बाद एक त्रिभुज ये बना, तो कौन कौन त्रिभुज बन गया दोस्तों, देखिए यहाँ पे त्रिभुज आपका कौन कौन बना, त्रिभुज यहाँ पे कुछ मान लेते हैं, ओ मान लेते हैं, ठीक है, ओ मान लिए। त्रिभुज कौन कौन बना दोस्तों, बी ओ सी बना। उसके बाद त्रिभुज कौन बना, त्रिभुज त्रिभुज ए ओ और सी बना, त्रिभुज ए ओ सी बन गया। उसके बाद त्रिभुज क्या बना, ए ओ और क्या बनेगा, बी बनेगा, त्रिभुज ए ओ बी बन गया, ठीक है। अब देखिए क्या है कि त्रिभुज के तीनों त्रिभुज को जोड़ के तो बारह त्रिभुज का क्षेत्रफल के बराबर होगा। अब देखिए यहाँ क्या है कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, अब हम यहाँ से निकाल लेते हैं त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल अब बराबर कितना हो जाएगा आपका जो जो छोटे छोटे त्रिभुज अंदर में बने हैं तीन गो, उस त्रिभुज के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा। ये कितना हो गया, त्रिभुज बी ओ सी का क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है, त्रिभुज बी ओ सी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए ओ सी का क्षेत्रफल, ठीक है, त्रिभुज ए ओ सी का क्षेत्रफल अब प्लस कितना होगा त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल, ठीक है, त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल। अब बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा, समबाहु त्रिभुज है, कितना होगा root three by four into कितना हो जाएगा आपको ए स्क्वायर हो जाएगा। अब त्रिभुज बी ओ सी, तो इसका जो एरिया होगा दोस्तों कितना होगा, एक बट्टे दो इंटू ये कितना आपको, ये क्या हो गया आपको लंब हो गया, आधार हो गया, और इंटू हाइट कितना आपको पी वन हो गया, प्लस त्रिभुज ए ओ सी इसका क्षेत्रफल कितना होगा दोस्तों, एक बट्टे दो इंटू तो आधार तो यही होगा सबका, ठीक है, इंटू कितना हो गया आपको पी टू हो जाएगा, ठीक है, प्लस ये भी हो गया एक बट्टे दो इसका क्षेत्रफल, तो ये आधार हो गया, आधार कितना हो गया ए हो गया, और इंटू कितना हो गया आपको पी थ्री हो गया। ये कितना हो गया दोस्तों root three by four into कितना हो गया ए स्क्वायर बराबर, आपको सब जगह कॉमन ले लीजिए, एक बट्टे टू ए कॉमन आ जाएगा, कितना आ जाएगा P one plus P two plus क्या हो गया आपको पी थ्री हो गया। अब देखिए यहाँ पे तो एक ए एक ए कट गया, ठीक है, ये भी कट गया, एक ए कट गया, यहाँ बचा ए, ये कितना हो गया दो दूनी चार हो गया। तो अब देखिए हमको ए बराबर कितना हो जाएगा two into P one plus P two plus कितना हो गया आपको पी थ्री हो गया, और नीचे कितना हो जाएगा आपको रूट थ्री हो जाएगा। तो आपका अब यहाँ से क्या कंडीशन निकला दोस्तों, क्या निकला दोस्तों, यहाँ से ध्यान देखिएगा अच्छे से, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया। जब अभ्यंतर बिंदु से किसी लंब भुजा पे डाले गए लंब दिया हो, जैसे मान के ये पी वन था, ये पी टू था, ये क्या था पी थ्री था, तो ए बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों two into P one plus P two plus P three, अब बट्टे कितना हो जाएगा आपको रूट थ्री। जब ए पता चल गया तो कुछ भी निकाल सकते हैं, यहाँ से क्या क्या निकल सकता है, परिमाप निकाल लेंगे, एरिया निकाल लेंगे, लंब की लंबाई निकल जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था, तीनों देख लेते हैं, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। परिमाप कितना होता है आपको थ्री होता है, एरिया कितना होता है दोस्तों root three by four into A square होता है, और लंब की लंबाई कितना root three by two into A होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है आपको यहाँ पे आते हैं, बाह्य वृत्त की त्रिज्या कितना होता है ए बटे रूट थ्री होता है, और अंतर्वृत्त की त्रिज्या कितना होता है ए बटे टू रूट थ्री होता है। अब इसके बाद जब किसी अभ्यंतर बिंदु से भुजा पर डाले गए लंब की लंबाई दिया हो तो आपका जो भुजा होता है कितना होता है two into P one plus P two plus P three बटे आपका कितना हो गया रूट थ्री होगा। यही P one P two P three लंबाई है। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब हम आते हैं दोस्तों क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन बनाते जाएंगे और हम आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, कहता है कि एक sambahu tribhuj की प्रत्येक भुजा की ए इकाई माप वाली है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। तो बस आपको क्या है त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना root three by four into A square हो जाएगा, ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई कितनी होती है। आपको अभी बताए थे किसी समबाहु त्रिभुज की जो ऊंचाई होता है दोस्तों ये कितना होता है, ये ये जो कितना होता है दोस्तों ये कितना होता है root three by two into क्या होता है आपको ए होता है, root three by two into भुजा होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा दो मात्रक वृद्धि कर दी जाए तो उसके क्षेत्रफल में थ्री प्लस रूट थ्री वर्ग मात्रक की वृद्धि हो जाती है, तो उस त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई कितना होगा। चलिए देखिए इसको करना क्या है कि मान के चले कि पहले आपका भुजा था ए, अब कितना भुजा हो गया ए प्लस टू हो गया दोस्तों। किसी समबाहु त्रिभुज की पहले भुजा था ए, अब कितना हो गया ए प्लस टू हो गया। तो आप बताइए कि इसका एरिया ज़्यादा होगा ना, तो इसका एरिया में से इसका एरिया घटा देंगे तो थ्री प्लस रूट थ्री हो जाएगा। तो अब निकाल लेते हैं इसको, root three root three by four into A plus two का whole square minus A square बराबर कितना हो गया आपको थ्री प्लस रूट थ्री हो जाएगा। अब देखिए ये हो गया root three by four into ये कितना हो जाएगा आपको ए स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा आपको दो दूनी चार हो गया और टू ए बी होता है ना, तो टू दूनी चार कितना चार ए हो गया, अब माइनस कितना हो गया ए स्क्वायर बराबर कितना हो गया थ्री प्लस रूट थ्री हो गया दोस्तों। अब ये कितना हो गया रूट थ्री बाई फोर, अब इसको हम रूट से इसको हम उधर लेके चल जाते हैं दोस्तों, ठीक है। जब उधर लेके जाएंगे दोस्तों ये कितना होगा A square plus four plus four A minus A square बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों four into three plus root three by into कितना हो जाएगा आपको रूट थ्री हो जाएगा। अब देखिए ए स्क्वायर ए स्क्वायर कट गया, ये कितना बचा दोस्तों यहाँ पे देखिए यहाँ पे चार ए चार प्लस चार ए है, तो चार कॉमन ले लीजिएगा कितना बचेगा ए प्लस वन बचेगा, क्या बचेगा ए प्लस वन बचेगा, बराबर कितना होगा three plus root three by कितना हो गया आपको रूट थ्री हो गया। ये आपका फोर फोर कट गया, बचा आपको ए प्लस वन। अब बराबर इसको हम परिमेयकरण कर लेते हैं, रूट थ्री से ऊपर नीचे यदि हम गुणा कर देते हैं दोस्तों तो नीचे क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, ऊपर में देखिए कितना हो जाएगा आपको, ऊपर में दोस्तों आपका हो जाएगा आपको यदि ऊपर नीचे गुणा करते हैं three plus root three into root three बट्टे कितना होगा root three into root three हो जाएगा, ठीक है। बराबर कितना हो गया रूट थ्री गुणा करेंगे कितना हो गया थ्री रूट थ्री हो गया। अब प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा रूट थ्री रूट थ्री कितना हो गया आपको तीन हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा आपको तीन हो जाएगा। तो ए प्लस वन बराबर कितना हो गया दोस्तों, आप तीन कॉमन ले लीजिएगा कितना बचेगा root three three plus one, अब बटे कितना हो गया आपको थ्री बचेगा यहाँ पे नीचे, ठीक है। चूंकि तीन कॉमन ले लिए ये थ्री थ्री कट गया तो ए बराबर कितना हो गया root three plus one minus one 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 cut गया, तो ए का मान कितना हो गया आपको रूट थ्री हो गया। इसका आंसर कितना हो गया दोस्तों रूट थ्री, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि एक समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा। तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई दिया हुआ मतलब आपका क्या दिया हुआ कि लंब की लंबाई कितना दिया हुआ है दोस्तों, लंब की लंबाई, ठीक है। तो लंब की लंबाई दिया हुआ है दोस्तों, कितना दिया हुआ आपको, पंद्रह दिया हुआ है। आप देखिए इस sambahu tribhuj में सिर्फ ए निकाल लीजिए, आप किसी भी कोई भी चीज़ निकालना हो निकाल सकते हैं। तो लंब की लंबाई कितना हो दोस्तों, root three by two into कितना होता है, ए होता है बराबर कितना दिया हुआ, पंद्रह दिया हुआ है। तो ए बराबर कितना हो गया, पंद्रह दूना तीस बटे कितना हो गया, रूट थ्री हो गया, ठीक है। ए निकल गया। अब एरिया निकाल लेते हैं दोस्तों, तो एरिया बराबर कितना होता है, root three by four into कितना होता है, ए स्क्वायर। तो ए स्क्वायर मतलब हो गया थ्री बट तीस बटे रूट थ्री इंटू तीस बटे रूट थ्री। तो रूट थ्री रूट थ्री कट गया, दो दूनी चार हो गया, पंद्रह दूना तीस हो गया, फिर दो पंद्रह तो हो गया आपको। फाइनली कितना हो गया, दो सौ पच्चीस बटे कितना हो गया आपको, रूट थ्री हो गया। अब देखिए रूट थ्री से ऊपर नीचे गुना कर दीजिए दोस्तों, जैसे ही गुना करेंगे दोस्तों रूट थ्री इंटू दो सौ पच्चीस आप बटे कितना हो गया, तीन हो गया, ठीक है। ये कटेगा दोस्तों, कितना हो गया, तीन सौ इक्कीस, तीन पच्चीस पंद्रह हो गया, पचहत्तर रूट थ्री आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसका कितना आ जाएगा, पचहत्तर रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका आंसर हो जाएगा पचहत्तर रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि यदि sambahu tribhuj का परिमाप का संख्यात्मक मान उसके क्षेत्रफल का रूट थ्री गुना है तो त्रिभुज की हर भुजा कितनी होगी। अब देखिए क्या है कि sambahu tribhuj का जो परिमाप होगा दोस्तों, sambahu tribhuj का जो परिमाप होगा, sambahu tribhuj का जो परिमाप होता है, परिमाप होगा वो क्या होगा यहाँ पे, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल का रूट थ्री गुना है ना, मतलब मतलब आपका sambahu tribhuj ka kshetrafal का कितना गुना है, रूट थ्री गुना है। तो sambahu tribhuj का परिमाप कितना होता है आपको, थ्री ए होता है। sambahu tribhuj का क्षेत्रफल कितना होता है, root three by four into कितना होता है आपको, ए स्क्वायर। ये रूट थ्री हो गया दोस्तों, तो ए ए कट गया दोस्तों, ठीक है, ए ए कट गया, यहाँ पे यहाँ पे एक बचा आपका। अब देखिए यहाँ पे हो गया थ्री, तो रूट थ्री रूट थ्री कितना हो गया, तीन, तीन बटे कितना हो गया, चार हो गया। अब देखिए ये कि तीन तीन कट गया तो ए का मान कितना हो गया, चार हो गया। यही आंसर हो जाएगा आपको दोस्तों, कितना होगा, चार यूनिट हो जाएगा। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा आपको, सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि यदि दो sambahu tribhuj के भुजाओं का अनुपात एक अनुपात दो हो तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। अब देखिए कि पहला त्रिभुज root three by four into A square, उसके बाद दूसरा त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा root three by four into A two square होगा, तो ये तो कट जाएगा ना, तो हमारा क्या बचा, ए स्क्वायर, यहाँ भी बचा ए टू स्क्वायर। तो एक का मान कितना दिया हुआ, एक का स्क्वायर, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपको, दो का स्क्वायर, तो एक का स्क्वायर एक और दो का स्क्वायर कितना हो गया, चार हो गया, एक अनुपात चार इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा आपका, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन कहता है कि यदि एक sambahu tribhuj के बाह्य वृत्त और अंतर्वृत्त के क्षेत्रफल का योग 770 सेंटीमीटर मीटर स्क्वायर हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। देखिए बहुत अच्छे अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। क्या बोला है कि एक sambahu tribhuj के बाह्य वृत्त तथा अंतर्वृत्त के क्षेत्रफल का योग, तो अब देखिए क्या हो गया, तो बाह्य वृत्त का क्षेत्रफल, तो बाह्य वृत्त की त्रिज्या होगा दोस्तों, बाह्य वृत्त की जो त्रिज्या होता है कितना होता है दोस्तों, ए बट्टे कितना होता है आपको रूट थ्री होता है, और अंतर्वृत्त की त्रिज्या कितना होता है, ए बट्टे टू टू रूट थ्री होता है, अभी तुरंत आपको बताए थे। अब देखिए क्या बोला है कि इसका तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा।
तो योग बोला है ना, तो योग दिया हुआ तो आपको जो आर दिया हुआ तो आर तो जो जो सर्किल का जो एरिया होता है कितना होता है दोस्तों, pi r one square, pi r one square plus कितना हो गया, पाई आर वन स्क्वायर बराबर कितना दिया, सात सौ सत्तर दिया हुआ। ये क्वेश्चन है आपका, है ना। एक sambahu tribhuj का बाह्य वृत्त तथा अंतर्वृत्त, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो एक वृत्त का जो त्रिज्या है आपको ये कितना होगा, ए बटे रूट थ्री होगा, और दूसरा जो त्रिज्या होगा दोस्तों ये अंतर्वृत्त का त्रिज्या कितना होगा, ए बटे टू रूट थ्री होगा, और ये एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, ये इसका होगा पाई आर छोटा आर स्क्वायर बराबर कितना हो गया, सात सौ सत्तर हो गया। अब यहाँ पे पाई कॉमन ले लीजिए दोस्तों, आर का मान कितना हो जाएगा, ए बटे कितना हो गया रूट थ्री का कितना होगा होल, होल स्क्वायर, और यहाँ पे कितना हो जाएगा ए बटे टू रूट थ्री का क्या हो जाएगा आपको होल स्क्वायर बराबर कितना हो गया आपको सात सौ सत्तर हो गया। पाई का मान कितना होता है दोस्तों आपको बाईस बटे कितना होता है आपको सात होता है। यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं, ए स्क्वायर बटे कितना होगा आपको तीन हो जाएगा, प्लस ए स्क्वायर बटे कितना हो जाएगा आपको रूट थ्री का स्क्वायर कितना होता है तीन, और दो दो दूनी चार तिया कितना हो गया बारह हो गया, बराबर कितना हो गया सात सौ सत्तर हो गया दोस्तों, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं ना, बाईस बट्टे सात हो गया दोस्तों, ये एलसीएम कितना आएगा बारह आएगा, बारह आएगा तो तीन चौके कितना हो गया फोर ए स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा दोस्तों ए स्क्वायर बराबर कितना हो गया आपको सात सौ सत्तर हो गया। अब थोड़ा सा इधर लेते आते हैं, बाईस बट्टे सात हो गया दोस्तों, ये कितना हो गया फाइव ए स्क्वायर बट्टे कितना हो गया आपको बारह हो गया, ठीक है, बराबर कितना हो गया आपको सात सौ सत्तर हो गया, ठीक है। अब हम दोस्तों इसको छः दूनी कितना हो गया बारह हो गया, ग्यारह दूनी कितना हो गया बाईस हो गया, ग्यारह सत्तर सतहत्तर हो गया, ठीक है, सत्तर बार में कटेगा, ये चौदह पंजे कितना हो गया सत्तर हो गया दोस्तों, चौदह पंजे सत्तर हो गया। अब ये कितना हो गया दोस्तों, अब इसको हम क्या करते हैं गुना कर लेते हैं, ठीक है। तो ए स्क्वायर बराबर कितना हो गया दोस्तों आपका, ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा कितना सात गुना छः गुना कितना हो गया चौदह हो गया। तो ए बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों आपको, ए बराबर हो जाएगा रूट अंडर सात गुना दो गुना तीन गुना दो गुना कितना हो गया सात हो गया। तो एक सात एक सात क्या हो गया बाहर हो गया, एक दो एक दो कितना हो गया बाहर हो गया, बचा कितना रूट थ्री। तो फाइनली सात दूनी चौदह रूट थ्री आपका क्या निकला आपका भुजा निकला। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा है दोस्तों, तो त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा दोस्तों एरिया कितना, चलिए दोस्तों अब इसका हम एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया कितना हो जाएगा दोस्तों root three by four into A square. A का वैल्यू कितना दिया दोस्तों चौदह रूट थ्री दिया हुआ है ना, तो चौदह रूट थ्री इंटू चौदह रूट थ्री हो गया, ये हो गया दो दूनी चार, सात दूनी कितना हो गया चौदह हो गया, दो सत्तर कितना हो गया चौदह हो गया, सात सत्तर उनचास इधर हो गया दोस्तों, और रूट थ्री रूट थ्री कितना हो गया आपको तीन हो जाएगा, तीन और बचा एक रूट थ्री, रूट थ्री हो गया। इसको गुना कीजिए नौ तिया सत्ताईस, चार तिया बारह और दो चौदह, एक सौ सैंतालीस रूट थ्री आपका आंसर हो जाएगा। कितना होगा एक सौ सैंतालीस रूट थ्री, ऑप्शन आपका दिया हुआ ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि यदि एक sambahu tribhuj की भुजा 12 सेंटीमीटर हो तो बाह्य त्रिज्या और अंतर त्रिज्या के बीच का अंतर क्या होगा। तो अब देखिए क्या बोला है कि बाह्य वृत्त की त्रिज्या, तो बाह्य वृत्त की त्रिज्या कितना होता है ए बट्टे कितना होगा आपको रूट थ्री, ये हो गया बाह्य वृत्त की त्रिज्या, और अंतर्वृत्त की त्रिज्या कितना होता है ए बटे कितना होता है टू रूट थ्री दिया होता है। अब देखिए यहाँ पे बारह आपका क्या है बारह सेंटीमीटर है ना, ए का मान बारह है तो ए आप कॉमन ले लेते हैं, ए बटे रूट थ्री कॉमन ले लीजिए, बचेगा दोस्तों अंदर में कितना वन माइनस वन बटे टू बचेगा। अब ए का मान कितना है बारह बटे कितना हो गया आपको रूट थ्री हो गया, तो एक में से एक घटे कितना हो गया हाफ हो जाएगा, ये कितना हो गया छः बटे रूट थ्री होगा, कितना हो गया छः बटे रूट थ्री नहीं है तो रूट थ्री रूट थ्री से ऊपर नीचे आप गुना कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही गुना करेंगे दोस्तों कितना हो गया छः रूट थ्री ऊपर हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा तीन हो गया, तीन दूनी छः हो गया, टू रूट थ्री आपका आंसर हो जाएगा इसका, टू रूट थ्री इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन कहता है किसी sambahu tribhuj का परिमाप चौबीस सेंटीमीटर है उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। अब sambahu tribhuj का जो परिमाप होता है दोस्तों कितना होता है आपको थ्री ए होता है, बराबर कितना हो जाएगा आपको चौबीस हो। जो दिया हुआ है उसको लिख लीजिए, जो निकालना हो उसको हम अलग से निकालेंगे, ठीक है। तो ए बराबर कितना हो गया दोस्तों आपको आठ हो गया, आठ सेंटीमीटर हो गया, क्योंकि sambahu tribhuj का परिमाप पहले से गिवन चौबीस क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। तो अब देखिए इसका एरिया कितना हो जाएगा आपको root three by four into कितना हो गया आठ गुना आठ हो जाएगा, ये चार दूनी आठ हो गया तो कितना हो गया आठ दूनी सोलह रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन किसी sambahu tribhuj की प्रत्येक भुजा की लंबाई टू रूट थ्री सेंटीमीटर हो तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। ये सारा क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी इसी बार का है दो हज़ार इक्कीस का। सारा क्वेश्चन आप जो बता रहे हैं दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आपको दो हज़ार इक्कीस का है। तो प्रत्येक भुजा की लंबाई टू रूट थ्री सेंटीमीटर है तो इसका एरिया कितना हो जाएगा दोस्तों, इसका जो एरिया होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपको, एरिया हो जाएगा इसका root three by four into A square कितना हो गया टू रूट थ्री इंटू कितना हो गया आपको टू रूट थ्री, तो दो दूनी चार, चार कट गया दोस्तों, रूट थ्री रूट थ्री कितना हो गया तीन हो गया, थ्री रूट थ्री इसका आंसर हो जाएगा three root three centimetre square. इसके बाद कहता है किसी sambahu tribhuj की प्रत्येक भुजा की लंबाई दस सेंटीमीटर हो तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको आप आराम से दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होगा, हम मेरे हिसाब से root three by four into कितना हो गया दस गुना कितना हो गया दस हो गया, ये हो गया दो दूनी चार, ये हो गया पाँच दूनी दस, ये हो गया दो पंचे दस, कितना हो गया पच्चीस रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन किसी sambahu tribhuj का परिमाप बत्तीस रूट थ्री सेंटीमीटर हो त्रिभुज के लंब की लंबाई कितना होगा। तो परिमाप बराबर क्या होता है दोस्तों, परिमाप आपको पहले से यहाँ पे दिया हुआ कितना बत्तीस रूट थ्री दिया हुआ है, परिमाप होता है आपको थ्री ए बराबर कितना हो गया बत्तीस रूट थ्री, ए का मान कितना हो जाएगा आपको बत्तीस रूट थ्री बाई कितना हो गया आपको तीन हो गया। तो आपको क्या पूछा लंब की लंबाई, ठीक है। तो लंब की लंबाई कितना होगा root three by two into कितना होता है ए होता है, ये हो गया root three by two into A का मान कितना है बत्तीस रूट थ्री, बत्तीस रूट थ्री बाई कितना हो गया थ्री हो गया। अब देखिए रूट थ्री रूट थ्री कितना हो जाएगा तीन, ये ये कट गया आपको, ये काट देंगे कितना हो गया आपको सोलह, ये आपका आंसर कितना हो गया सोलह सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ सर
अथी भेजलियन एकटा पोस्टर जानलह।
पोस्टर,
हाँ ओ बनाना छै हमरा।
अच्छा ठीक है,
सुनऽ ने ओ जे अपन पहले बनेला है ने।
हाँ हाँ
तोरा बतबै छहन वएह एकरेमे जे छै ने विवेक बाबू।
हाँ हाँ
ऊपर को सब चीज सेमे रहते जानल।
अच्छा।
सिर्फ एते जते लोक भागीदारी एवं वातावरण निर्माण लिखला है ओकरा चेंज कए दियौ।
हाँ हाँ।
ओकरा में शैक्षणिक सत्र 2021-22 के प्रथम तीन महीना विद्यालय में उ नीचा में लिखल छै उ लिखवा दियौ।
अच्छा।
और दो दिवसीय गैर आवश्यक ई काउंट के माध्यम से प्रशिक्षण के जे छन ओकरा लिखियौ एक दिवसीय प्रशिक्षण केचप कोट के एक दिवसीय प्रशिक्षण।
अच्छा। अच्छा। हे जे भेजल छै आगे सेम या
हाँ आ ओकर बाद स्थान में जे छै मध्य विद्यालय लक्ष्मीपुर लिख दियौ।
सेम कुछ सेम कुछ यहाँ करना छै ना?
हाँ और तारीख चेंज कर दियौ। ओए अपन संकुल के लिखियौ ई जिला वाला छियै।
अच्छा।
ओकर स्थान में अपन मध्य विद्यालय लक्ष्मीपुर लिखियौ।
हाँ आयोजक में भेजते मध्य विद्यालय लक्ष्मीपुर।
हाँ आ ओकर बाद ई दिनांक जे लिखल एकरा में तेईस तीन दो हजार इक्कीस से पच्चीस तीन दो हजार इक्कीस तक।
अच्छा ठीक, शाम में जेबै ने हम फोन कए लो तोरा।
हाँ ओकर बाद आयोजक में जे छै सेमे यहाँ रहल दियौ जानलौ।
हाँ। हाँ हाँ।
आ ओकर बाद एकटा फोटो कम छै जानलौ।
हाँ।
एकटा फोटो तोरा हमे एतऽ कुपारी के वीएसएस ट्रेनिंग वाला भेजल ओकरा सेट कए दियौ।
ये हम फोटो भी सेट करना छै?
फोटो तऽ लागले ने छन ओकरे में बना दियौ।
ओ पहिलके वाला में?
हाँ।
पहिलके वाला में सब कुछ क्या इतना छै ने?
हाँ वह एकटा फोटो खाली सेट करना छै कुपारी स्कूल।
अब अच्छा भेजो ना फोटो।
आ वएह ट्रेनिंग वाला हम भेज दै छियै।
ठीक है भेजो दो।
ठीक छै।
देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, किसी sambahu tribhuj की प्रत्येक भुजा की लंबाई रूट थ्री सेंटीमीटर हो तो परित्रिज्या कितनी होगी? मतलब आपका परित्रिज्या का मतलब हो गया कि बाह्य वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी। तो आपको बाह्य वृत्त की त्रिज्या दोस्तों कितना लिखा है दोस्तों, बाह्य वृत्त की त्रिज्या कितना लिखा दिया, ए बटे कितना लिखा दिया दोस्तों, ए बटे रूट थ्री लिखा है। कितना लिखा है दोस्तों, ए बटे रूट थ्री लिखा है। तो प्रत्येक भुजा की लंबाई कितना रूट थ्री है, तो आर का मान कितना हो जाएगा दोस्तों, रूट थ्री बटे कितना हो गया, रूट थ्री हो गया, कट के कितना हो गया आपको एक सेंटीमीटर इसका आंसर हो गया। ठीक है, तो परित्रिज्या की लंबाई पूछा कितना होगा, तो भुजा की लंबाई पर आपको दिया हुआ रूट थ्री दिया हुआ है, और परित्रिज्या का जो वैल्यू होता है दोस्तों कितना होता है, ए बटे रूट थ्री होता है, और अंतर्वृत्त की जो त्रिज्या होता है दोस्तों कितना होता है, ए बटे टू रूट थ्री होता है। इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि दो sambahu tribhuj के क्षेत्रफल का अनुपात इतना है तो उनके शीर्ष लंब का अनुपात कितना होगा दोस्तों। शीर्ष लंब का मतलब पूछा कि आपको लंब की लंबाई का अनुपात क्या होगा, तो हमको सबसे पहले क्या करें, भुजा का अनुपात निकालना होगा। ये कितना हो दोस्तों, root three by four into कितना हो गया ए स्क्वायर, ठीक है, root three by four into फिर नीचे कितना हो गया, root three by four into A two square बराबर कितना हो गया पच्चीस बटे कितना हो गया छत्तीस हो गया, root three by four root three by two cut गया, तो ए बटे ए टू बराबर कितना हो जाएगा, रूट अंडर कितना हो गया पच्चीस बटे कितना हो गया छत्तीस हो गया, ये पाँच बटे कितना हो गया आपको छः हो गया। अब पूछा कि शीर्ष लंब की लंबाई का अनुपात का अनुपात क्या होगा, तो कितना होगा Root three by two into A होता है ए वन, और ये कितना हो जाएगा root three by two into कितना हो गया ए टू हो जाएगा। Root three by two root three by two cut गया तो कितना बचा पाँच बटे छः, ये आपका आंसर हो जाएगा, मतलब पाँच अनुपात छः इसका आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा दो सेंटीमीटर वृद्धि करने पर इसका क्षेत्रफल टू रूट थ्री सेंटीमीटर की वृद्धि हो जाती है, तो त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी होगी दोस्तों? इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है दोस्तों, इसका आंसर कितना होगा। मैंने एक क्वेश्चन करा दिया है इस टाइप का, आपको इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, आपको ये आंसर इसको कमेंट में बताना है दोस्तों, बना के बना बनाना है इसका। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि किसी समबाहु त्रिभुज के आंतरिक बिंदु से भुजा पर डाले गए लंब की लंबाई इतना है तो उसकी भुजा कितनी होगी। तो आपको अभी बताए थे जब आपकी लंब की लंबाई आपको अभ्यंतर बिंदु से, जैसे मान के ये त्रिभुज था आपको, तो यहाँ से आपका मध्य बिंदु से भुजा पर डाले गए लंब की लंबाई दिया हो तो ए बराबर कितना होता है two into P one plus P two plus कितना होता है आपको पी थ्री, अब बट्टे कितना होता है आपको रूट थ्री होता है। तो अभी तुरंत बताए थे, तो यहाँ पे अभी गिवन दिया हुआ कितना two root three, two into कितना हो गया टू रूट थ्री प्लस कितना हो गया फोर रूट थ्री हो गया, उसके बाद कितना आपको फाइव रूट थ्री हो गया, बट्टे कितना हो गया दोस्तों आपको रूट थ्री हो गया। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों चार दो छः, छः पाँच कितना हो गया ग्यारह रूट थ्री, आप बट्टे कितना हो गया root three, root three root three cut गया, कितना हो गया बाईस सेंटीमीटर इसका आंसर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन है इस टॉपिक का। कहता है किसी समभुज त्रिभुज के किसी भी बिंदु से भुजाओं पर लंबों की लंबाई ए बी सी है तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा दोस्तों। तो वही क्वेश्चन है आपका कि आपका किसी बिंदु से, मतलब किसी बिंदु से भुजा पर डाले गए लंब की लंबाई आपका कितना दिया हुआ दोस्तों ए बी सी दिया है। तो सबसे पहले हम भुजा निकालेंगे तो भुजा कितना होता है दोस्तों टू इंटू टू इंटू कितना हो जाएगा A plus B plus C हो जाएगा, बट्टे कितना होगा रूट थ्री होगा, और पूछा है कि इसका क्षेत्रफल कितना होगा तो एरिया दोस्तों कितना हो जाएगा root three by four into A square, root three by four into A square. अब ये कितना हो गया root three by four into A square, तो टू इंटू कितना हो गया A plus B plus C, अब बट्टे कितना हो गया रूट थ्री का कितना हो गया आपको होल स्क्वायर हो गया। इसको हम सॉल्व करते हैं दोस्तों, root three by four into ये दोस्तों आपका कितना हो जाएगा आप उसको ये ये कितना होगा दो दो नहीं चार हो जाएगा, तो A plus B plus C बट्टे कितना हो गया आपको रूट थ्री का होल स्क्वायर है तो कितना हो गया आपको तीन हो जाएगा, ये चार चार कट गया तो फाइनली कितना हो गया root three by three into A plus B plus C का whole square, root three by three, root three by three R plus B plus C का होल स्क्वायर, ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा डी इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइए, पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो के साथ। Thanks for watching.